तो दोस्तों, इस वीडियो में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि MA Drawing and Painting का जो कोर्स है वो आखिर होता क्या है। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें भी एक बार जाकर जरूर देख सकते हो। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपसे मैं MA Drawing and Painting course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो एमए का मतलब होता है मास्टर ऑफ आर्ट्स और MA Drawing and Painting का जो कोर्स है, जय कोर्स एक पोस्ट Graduation लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो जय कोर्स दो वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल चार सेमेस्टर होते हैं। तो MA Drawing and Painting का एक ऐसा कोर्स होता है जिसमें आपको पेंटिंग्स और ड्राइंग के एडवांस लेवल की नॉलेज और स्किल्स आपको डेवलप करने का आपको मौका मिलता है। तो इस कोर्स के माध्यम से आप various art techniques, art history, contemporary art और आर्टिस्टिक एक्सप्रेशंस के एस्पेक्ट्स आप एक्सप्लोर करते हो। यह कोर्स आपको आर्टिस्टिक विजन को रिफाइन करने का आपको मौका देता है। इसके थ्रू आप एक अकॉम्पलिश्ड आर्टिस्ट बन सकते हो और अपनी क्रिएटिविटी को हायर लेवल पर ले जा सकते हो। इसके साथ ही आपको स्केचिंग, शेडिंग, कॉम्पोजिशन और पर्सपेक्टिव ड्राइंग टेक्निक्स भी आपको स्टडी करवाई जाती हैं। इस कोर्स को पूरा करने के बाद आप अपने आर्टिस्टिक स्पेशलाइजेशन में एक्सपर्टाइज डेवलप करते हैं और प्रोफेशनल आर्टिस्ट बनने की तैयारी करते हैं। साथ ही इस कोर्स के माध्यम से आपको रिसर्च स्टडी भी आप करते हो। तो अगर दोस्तों आप इस प्रकार की फील्ड में अगर आप इंटरेस्ट रखते हो तब तो आपको जय कोर्स आपको जरूर करना चाहिए, जो कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इस कोर्स को करते हैं। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें अगर आप इस कोर्स को करना चाहते हो तो इसके लिए आखिर आपको क्या करना पड़ेगा। तो इस कोर्स को करने के लिए दोस्तों आपको जो बैचलर की जो डिग्री है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको जो बैचलर की जो डिग्री है उसे आपको फिफ्टी परसेंटेज मार्क्स से ज़्यादा आपको पास करनी पड़ेगी, तो तभी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस उन्हें प्रेफर करते हैं जिन स्टूडेंट्स ने बैचलर की जो डिग्री होती है वो ड्राइंग एंड पेंटिंग के कोर्स से पास की होती है। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ का और जो कॉलेजेस का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इस कोर्स के रिगार्डिंग वो डिफरेंट भी हो सकता है। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप आर्ट्स टीचर बन सकते हो, आप ग्राफिक डिजाइनर बन सकते हो, आप स्केच आर्टिस्ट बन सकते हो, आप फाइन आर्टिस्ट बन सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप जो आर्ट डायरेक्टर की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो।
तो जैसा आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सिलेबस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि यानी आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार का जो सिलेबस होता है उसे आप स्टडी करते हो। इस कोर्स में आप history of Indian paintings, pictorial composition, sketching, history of modern western arts etcetera जो टॉपिक्स और जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप इस कोर्स के माध्यम से दोस्तों आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ के और जो कॉलेजेस के सिलेबस के हिसाब से यह जो सब्जेक्ट हैं वो डिफरेंट भी हो सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे मैंने MA Drawing and Paintings course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। तो अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें भी एक बार जाकर जरूर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।